Hello to all my dear students, welcome back my YouTube channel Tiwari classes. तो कैसे हैं आप सब, कमेंट्स करके बताइएगा। तो आज जो हम स्टूडेंट्स बात करने वाले हैं Composite Mathematics की हम लोग बात करेंगे, Class -6 की बात करेंगे। आप लोगों के बहुत कमेंट्स आए, बहुत व्यू और आप लोगों के कमेंट्स, मेल सब कुछ आया, इसलिए हमने Composite Mathematics देखिए फुल्ली अपलोड है, चैप्टर नंबर 1 से लेके जितने भी आपके चैप्टर्स हैं कंप्लीट अपलोड है। बट फिर भी हम लोग इसके, क्योंकि कोरोना में स्टार्ट की गई थी इसलिए वहाँ थोड़ा स्पीडली थी, अब हम लोग आराम से वन बाई वन क्वेश्चंस को करेंगे। अपने दोस्तों को भी लिंक शेयर कर दीजिएगा और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए। Class -6 के जो भी बच्चे हैं थोड़ा ध्यान से पढ़ें, क्योंकि आपका बेस तैयार होता है यहाँ पर बोर्ड की क्लासेस के लिए। तो चैनल सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन प्रेस करिए जैसे कि आप सभी को न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो आज जो बच्चों हम लोग जो क्वेश्चन करने वाले हैं वो क्वेश्चन आप लोगों के सामने स्क्रीन पर लगा दिया गया है। Arrange the following numbers in descending order. तो आपको डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखने हैं, किसमें लिखने हैं? डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखने हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अच्छा 5 है ये आपका, तो ये 5 में आपको असेंडिंग ऑर्डर गिवन है। क्या गिवन है? असेंडिंग ऑर्डर है। इसको यहां से रफ करेंगे, असेंडिंग ऑर्डर है। देखिए आपका असेंडिंग ऑर्डर, देखिए सबसे पहले क्या लिखा हुआ है, फर्स्ट पार्ट 31586। एक बार क्वेश्चन रीचेक करेंगे, 31586, 35816, 3581, 36819। सबसे पहली बात बच्चों, असेंडिंग मतलब होता क्या है? असेंडिंग का मतलब होता है बच्चों, हम लोग असेंडिंग का मतलब क्या होता है? छोटे से बड़ा। क्या होता है असेंडिंग का मतलब? छोटे नंबर से बड़े नंबर की तरफ हम लोग यहां पर चलते हैं। तो अब इसका मतलब क्या हुआ? सीढ़ी चढ़ना। असेंडिंग का मतलब क्या हुआ बच्चों? सीढ़ी चढ़ना। और डिसेंडिंग का मतलब क्या होता है? सीढ़ी उतरना। बात समझ गए होंगे। असेंडिंग का मतलब क्या होता है? छोटे से बड़ा। सबसे छोटा नंबर कौन है सर? सबसे छोटा नंबर तो ये है हमारा, कितना है? 3581। उससे छोटा नंबर सर हमारा हो जाएगा, कितना होगा सर? 3, ठीक है। देखो यहां पर यह 31586 कितना है? 31 कितना है? 31586। उसके बाद देखो अब आपके ये वाला बचा है, ये बचा, यहां 35 है, यहां 36, तो अब कितना आएगा? 35816, और लास्ट में कितना आपका? 36819। देखिए फर्स्ट पार्ट आपका हो गया। इसी तरीके से आपको एग्जाम में भी करने। अब देखिए सेकंड पार्ट जिनकी समझ में आ गया वो अपने आप थोड़ा सा ट्राई करेंगे, और हम अब कौन सा पार्ट करेंगे इसका? Second part. सबसे छोटा नंबर कौन सा होगा? देखिए सर ये है सबसे छोटा नंबर।
Two nine four three five. Second number पे देखें ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन, ये देखिए अब ये आ जाएगा, कितना है टू नाइन फोर सिक्स थ्री। अब कौन सा आएगा सर, ये फोर थ्री है, ये फाइव फोर है, तो कितना आएगा फोर थ्री फाइव नाइन टू, और लास्ट का आ जाएगा फाइव फोर थ्री नाइन सिक्स। ये आपका सबसे बड़ा नंबर है बच्चों। चलिए जी ये वाला भी हो गया आपका। अब हम आ गए अपने इस थर्ड पार्ट की तरफ। तो थर्ड पार्ट में सबसे छोटा नंबर कौन सा होगा, थर्ड पार्ट में सबसे छोटा नंबर कौन सा होगा, देखो ध्यान से, यहां लिखा है वन टू, देखिए वन टू कहीं है नहीं है, यानी कौन सा सबसे छोटा होगा वन टू थ्री फोर फाइव। देखो यहां पर फोर टू लिखा है, यहां क्या लिखा है वन थ्री, यहां क्या टू थ्री, तो ये होगा ना, तो कितना लिखेंगे वन थ्री फोर टू फाइव, ठीक है वन थ्री फोर टू फाइव। अब देखो ये बचे दो, टू थ्री कितना आएगा टू थ्री वन फोर फाइव, और कितना आएगा फोर टू थ्री वन फाइव। देखो ये आपका क्या आ गया आंसर आ गया, देखो ध्यान से। तो ये आपके चारों पार्ट्स आपके कंप्लीट हो गए, तीन पार्ट्स थे। अच्छा क्वेश्चन नंबर फाइव में कितने पार्ट्स थे आपके, थ्री पार्ट्स थे। तो बच्चे जो भी नए हैं जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से सब्सक्राइब करेंगे, साथ में बेल आइकन प्रेस करिए और न्यू वीडियो के नोटिफिकेशन बच्चों आप सभी को मिलते रहेंगे। हम यहाँ पर पूरी Composite Mathematics की बात करेंगे यहाँ पर, जिससे आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो बच्चों क्वेश्चन नंबर फाइव आपका यहाँ पर हो गया कंप्लीट। चलेंगे आप लोग आराम से नोट करिए क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ, और सिक्स क्या कहता है उसको देखेंगे। तो सिक्स में कह रहा है बच्चों arrange the following number in descending order. कौन सा ऑर्डर है, डिसेंडिंग ऑर्डर है। तो हम क्वेश्चन को थोड़ा चेंज कर देते हैं, ठीक है, और यहाँ पर हम पार्ट चेंज कर रहे हैं, आप लोग आराम से नोट डाउन करिए, कोई प्रॉब्लम नहीं आपको, आराम से करते रहिए आप लोग। पहले हम क्वेश्चन चेंज करते हैं, ये देखिए डिसेंडिंग ऑर्डर है तो क्या लिखा हुआ फर्स्ट पार्ट में, six through six two three four comma six three two four comma six four three two comma six three two. देखिए ये हो गया। नेक्स्ट पार्ट क्या है बच्चों आपका, नेक्स्ट पार्ट क्या कह रहा है, तो नेक्स्ट पार्ट सेकंड पार्ट आपको कह रहा है nine zero four zero three nine zero three zero four nine zero four zero six nine double zero four six. ये आपका थर्ड पार्ट हो जाएगा, सेकंड पार्ट। आइए जी थर्ड पार्ट देखिए ध्यान से। तो थर्ड पार्ट आपका बच्चों कहता है eight two four one six eight four one two six eight six one four two comma eight two six four one. ये आपका फोर्थ पार्ट हो गया, देखिए थर्ड पार्ट हो गया। आपको क्या करना है, डिसेंडिंग ऑर्डर गिवन है, ठीक है, कौन सा ऑर्डर आप आपका डिसेंडिंग, तो डी ई लगा दीजिए।
चलिए जी, डिसेंडिंग का मतलब क्या बताया, सीढ़ी को उतरना। अब सीढ़ी उतरने का मतलब क्या है, बड़े से छोटे नंबर की तरफ आपको चलना है। क्या चलना है, बड़े नंबर से छोटे नंबर की तरफ आपको चलना है क्वेश्चन में। देखिए ये भी बिल्कुल सेम क्वेश्चन है, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। सबको नंबर देखने आते हैं कि कौन बड़ा कौन छोटा है, है ना, पहले की क्लासेस में हमने सबने किए हैं। तो चलिएगा, अब इसमें क्या देखना आपको, सबसे बड़ा नंबर कौन सा है। तो आप लोग कहेंगे सर यहाँ पर सबसे जो बड़ा नंबर है ना वो 6432 है। ये देखो ध्यान से, कितना है सबसे बड़ा, 6432। अब देखो यहाँ 63 लिखा, यहाँ 62 लिखा, तो कौन बड़ा होगा सर, 63 बड़ा होगा। 6324, सर 6234, 6234। और सबसे छोटा कौन होगा, तो आप कहेंगे सर 632 हमारा सबसे छोटा नंबर होगा। अब देखिए सेकंड पार्ट अपने आप करो आप सब, क्योंकि आपने सबने यहाँ पर सीख लिए। सबसे बड़ा नंबर कौन होगा सर, सबसे बड़ा नंबर ये है, देखिए 406 लिखा हुआ है, 90406। अब 90 हो गया। अब इसके बाद में कौन सा नंबर बड़ा होगा, तो आप कहेंगे सर यहां पर जो हमारा सेकंड नंबर जो बड़ा होगा वो होगा सर हमारा कौन सा होगा, जल्दी बताएंगे। तो आप कहेंगे सर 90403। अब देखो ये हो गया, अब कौन सा होगा सर, ये वाला होगा 90304, और सबसे छोटा होगा nine G double zero four six. देखिए सिंपल है ना, सिंपल कितना ज्यादा है, आराम से नोट डाउन करेंगे। इसी का ये थर्ड पार्ट देखेंगे क्या कह रहा है, eight two four one six, eight four one two six, eight six one four two, eight two six four one. तो सबसे बड़ा नंबर कौन सा होगा, सबसे बड़ा नंबर कौन सा होगा, तो कहेंगे सर ये है हमारा सबसे बड़ा, क्या लिखा है 86142, ठीक है, ये सबसे बड़ा। उसके बाद में होगा सर हमारा 84 वाला, कौन सा, 84, 84126। अब देखो 82416, 82641, तो कौन सा आएगा 8, हमको सबसे बड़े नंबर देख रहे हैं 82641, और उसके बाद सबसे छोटा नंबर 82416, ये आपका सबसे छोटा नंबर। बात समझ में आ गई होगी सभी के, और आराम से जल्दी से नोट डाउन करेंगे। क्वेश्चन नंबर 6 आपका बच्चों हो गया, यहाँ पर कंप्लीट हो गया है। चलेंगे हम लोग अपने क्वेश्चन नंबर 7 की तरफ, और 7 नंबर क्या कह रहा है हम उसको देखेंगे, जल्दी से नोट डाउन करेंगे। और क्वेश्चन नंबर बच्चों 7 क्या कह रहा है हम लोग उसको बोर्ड पे नोट करते हैं, आप लोग इसको आराम से नोट कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर आप लोगों का 7, और क्या कह रहा है 7 नंबर उसको लिख देते हैं ना, आप लोग आराम से नोट कर दीजिए। राइट द सक्सीजर, आपको सक्सीजर लिखने, क्या लिखने, successor. Write the successor of, किस चीज का सक्सीजर लिखना है देखो ध्यान से। चलिएगा, फर्स्ट पार्ट है 197, सेकंड में कहा बच्चों आपसे 1358, थर्ड में कह रहा है बच्चों 10889, ठीक है। आप लोग इसको नोट करिएगा, आराम से नोट डाउन सबने कर लिया होगा, वीडियो को पॉज करिए और अपना आप नोट डाउन इनको कर सकते हैं। इसको हमने कर दिया यहाँ बच्चों रफ। चलिए जी, क्वेश्चन नंबर 10889 और फोर्थ पार्ट जो आपका है बच्चों वो कह रहा है आपसे 7999। कितने बार 9 है यहाँ पर? 4 टाइम आपका 9 है। देखो ध्यान से, सभी के सक्सीजर बताने हैं, तो सक्सीजर में सबको मालूम है कि सर हम लोग क्या करते हैं, 1 ऐड करते हैं। सक्सीजर ऑफ किसका? 197। तो क्या करो, 197 में 1 को ऐड कर दो, कितना हो जाएगा? 198 हो गया आंसर भैया। कितना हो गया? 198 आ गया। देखिए अब देखिए इसका सक्सीजर कैसे होगा, आप लोग खुद भी ट्राई करिए, देखिए ध्यान से, जैसे कि आप लोग सीख जाएं आज। 1358 इसका सक्सीजर ऑफ कितना हो जाएगा? 1358 और प्लस में 1 कितना हो जाएगा? 1359। देखो ध्यान से, हो गया क्वेश्चन कंप्लीट, सेकंड पार्ट भी हो गया। आइए जी थर्ड पार्ट देखो ध्यान से, थर्ड पार्ट तो सक्सीजर आपको चाहिए, किसका सक्सीजर चाहिए आपको? ठीक है, सक्सीजर हमको चाहिए किसका? 10889, तो कितना होगा? 10889 में आप 1 ऐड कर दीजिए, कितना हो जाएगा? 9 1 10, 8 1 9, 8 0 1, ये आपका आंसर आ गया। देखो ध्यान से, तो आपके 3 पार्ट हो गए बच्चों कंप्लीट। और अब हम आगे बच्चों कौन से क्वेश्चन की तरफ, अपने क्वेश्चन नंबर आ जाएंगे अपने 8 की तरफ, ठीक है। 10890, 10890। अच्छा एक पार्ट और रह गया ना, इसे और देख लो जरा, इसका भी सक्सीजर देख लेते हैं ना। Successor ऑफ 7999, तीन चार बार 9 है बच्चों। आइए देखो 79 प्लस में कितना ऐड करना, 1, 9 और 1 कितना 10, 9 और 1 10, 9 1 10, 9 1 10, 7 1 8, कितना आ गया? 80,000 आ गया। कितना आ गया? 80,000 बच्चों आ गया है। क्वेश्चन आप लोगों का यहीं पर हो जाता है बच्चों कंप्लीट। सक्सीजर हम लोगों को निकालना था। अच्छा डबल एस, चलिए वेरी गुड, यहाँ पर डबल एस लगा दीजिएगा सभी बच्चे, क्योंकि स्पेलिंग में डबल एस आता है। चलिए जी क्वेश्चन आप लोगों का यहाँ पर हो जाता है बच्चों कंप्लीट। क्वेश्चन नंबर 7 कंप्लीट होने के बाद आगे हम लोग अपने क्वेश्चन नंबर 8 की तरफ, और 8 क्या कहता है उसको देखेंगे। बहुत सिंपल से क्वेश्चन है, बहुत सिंपल सी एक्सरसाइज है, बहुत सिंपल से आप लोगों के क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन नंबर 8 की तरफ हम अपने आ चुके हैं और 8 नंबर क्या कह रहा है हम उसको देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 8, चलिए जी, राइट द प्रीडिशन। क्या करना है? प्रीडिशन आप लोगों को अब की बार फाइंड आउट करना है। चलिए जी इसको भी हम लोग करेंगे।
चलिए जी प्रीडिसर, किसके किसके प्रीडिसर फाइंड आउट करने हैं आपको? 80 के और 7890 और 13586, 13586 और फोर्थ पार्ट जो है बच्चों वो है 10,000। कितना है? 10,000 का प्रीडिसर आपको फाइंड आउट करना। देखो जी प्रीडिसर करना है फाइंड आउट, ठीक है, तो लिखिए, देखिए प्रीडिसर ऑफ किसका? 80 का। देखो प्रीडिसर का मतलब अभी बताया आपको क्या करना है, उसमें से 1 माइनस करना। क्या करना है? 1 माइनस कर दीजिए, कितना आ जाएगा सर? 79। देखिए सक्सीजर में हमेशा ध्यान रखना है कि 1 प्लस करते हैं और प्रीडिसर में हमेशा क्या करते हैं बच्चों, हम लोग 1 माइनस करते हैं। जैसे क्या यहां पर देखो जरा 7890, किसका? 7890 गिवन आपको। इनको हम सभी को रफ कर देते हैं क्योंकि आपने ये नोट कर लिए होंगे सबने। चलिए जी इसका प्रीडिसर फाइंड आउट करते हैं, देखिए, ठीक है, और ये है आपका प्रीडिसर ऑफ 7890। इसमें से क्या करना है, 1 को माइनस करेंगे। जब 1 माइनस करेंगे तो कितना आएगा? 7889। बात समझ में आ गई होगी ना, 1 माइनस करना सबको आता है। इसमें से भी क्या करना है सर, इसमें से भी 1 को माइनस करिए, तो जब 1 को माइनस करेंगे तो कितना आएगा? 13585। और यहां पर भी 1 को माइनस करेंगे हम, तो 10,000 में से जब 1 को माइनस करेंगे तो आंसर तो आप लोग बताएंगे, ये कमेंट करके देखिए। 3 पार्ट कराए, एक आपके लिए होमवर्क रहेगा। तो क्वेश्चन नंबर बच्चों 8 आपका हो जाता है यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है। चलेंगे हम लोग अपने क्वेश्चन नंबर 9 से लेकर MCQs क्वेश्चन की तरफ। देखिए अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर क्वेश्चन को स्क्रीन पर लगाएंगे और सभी बच्चे क्वेश्चंस को बहुत ध्यान से देखेंगे आखिर क्वेश्चन में गिवन यहाँ पर क्या है। चलिए जी नोट कर लिया होगा सभी ने। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी सब्सक्राइब करेंगे, साथ में बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा जैसे कि आप सभी को न्यू वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। अपने दोस्तों को भी लिंक शेयर कर दीजिएगा। चलिए जी क्वेश्चन नंबर 8 हम रफ करते हैं और चलेंगे अपने MCQs क्वेश्चन की तरफ और क्या कहते हैं क्वेश्चन उनको हम बहुत ध्यान से देखेंगे। चलिए जी तो ये आपके आगे हम कौन से क्वेश्चन की तरफ, MCQs की तरफ। चलिए जी क्वेश्चन नंबर 9 देखो क्या कहता है, स्क्रीन पर सभी के सामने क्वेश्चन है और क्या कह रहा है। क्वेश्चन में कहा गया है द नंबर 59,986, 59,000, 59, देखिए fifty nine thousand eight nine hundred, nine hundred, तो देखो ए ऑप्शन में क्या लिखा, 59 8 लिखा, गलत हो जाएगा। 58,986 यानी बी ऑप्शन गलत हो गया। कौन सा ऑप्शन सही है बच्चों? सी वाला, आपको देख के पता चल गया। 59986, 59,986, C for Chennai is the right answer. Question number 10, और क्या कह रहा है बहुत ध्यान से देखेंगे। कह रहा है which of the following set of the number is arranged in the Assecding order. तो असेंडिंग ऑर्डर में कौन सा लिखा हुआ आपको ये बताना है। तो आप देखते ही पता लगा पा रहे होंगे कि सर हमको तो डी वाला लग रहा है, one triple zero six, one double zero six zero, one zero six double zero, one six triple zero. Option number D, D for Denmark is the correct answer. D for Denmark is the correct answer. चलिए जी क्वेश्चन नंबर 11, the sum of the successor and predecessor of 100। 100 का क्या करना है आपको? सक्सीजर। तो 100 का सक्सीजर ऑफ 100 क्या होगा? चलिए सक्सीजर ऑफ किसका? 100 का कितना होगा? 100 में 1 को ऐड कर दिया, कितना होगा? 101। अब प्रीडिसर भी बताना इसी का, ठीक है, क्या बताना है? प्रीडिसर, प्रीडिसर ऑफ 100। तो भैया क्या करना, 100 में माइनस का 1 कर दिया, कितना आ गया? 99। इसका सम बताना है, क्या बताना है? सम। तो सम क्या हो जाएगा, देखो ध्यान से, nine one ten, nine one ten, one और वन टू, कितना आ गया? 200। ऑप्शन नंबर कौन सा बच्चों? सी। इनका क्या बताना, टोटल बताना था। तो सम करने के लिए हमने क्या करना है, 101 में ऐड कर दीजिए कितना, 99, तो कितना हो जाएगा, 200 आ गया। सिंपल सा था क्वेश्चन नंबर 11। क्वेश्चन नंबर आ गए हम लोग कौन से पर बच्चों, 12 नंबर। और 12 नंबर क्या कह रहा है उसको आइए हम लोग यहां पर ध्यान से देख लेते हैं। तो 12 नंबर भी क्वेश्चन आप लोगों के सामने है बच्चों स्क्रीन पर। सिंपल सा एक क्वेश्चन है और क्या कह रहा है क्वेश्चन सुनिएगा ध्यान से। तो क्वेश्चन में बच्चों कहा गया है in the number 43,256 the digit 3 stand 4। तो 3 कहां स्टैंड करता है आप लोगों को बहुत ध्यान से पढ़ना है। देखिए हम नंबर लिखते हैं 4 3 2 5 6, 1 10 थाउजेंड 10,000। कहां पे लाई करता है बच्चों? 10,000 पे। तो 10,000 में कितनी जीरो होती है? 3 जीरो होती हैं। तो हम इसको क्या लिखेंगे? 3,000। क्या लिखेंगे? 3,000। देखिए वन टेंस हंड्रेड थाउजेंड, तो कितना हो जाएगा ये? 3,000 हो जाएगा। कितना हो जाएगा? 3,000।
ऑप्शन नंबर कौन सा है आप लोग देख पा रहे होंगे सी, और C for Chennai is the correct answer. Question number आपका 12 कंप्लीट होता है। आगे हम लोग अपने क्वेश्चन नंबर 13 की तरफ। हॉट क्वेश्चन है आप लोगों का, और क्या कह रहा है बहुत ध्यान से आप लोगों को समझने की जरूरत है कि क्या कह रहा है इसमें। तो इसी के साथ में बच्चों ये लास्ट क्वेश्चन है आपका एक्सरसाइज का, यहीं पर आप लोगों की ये पूरी की पूरी एक्सरसाइज हो जाएगी कंप्लीट। बहुत आपके मैसेज आए, बहुत कमेंट आए, सर इसकी मत करिए क्वेश्चन। बच्चों ये देखिए कि जब आपको सारे क्वेश्चन करा दिए जाएंगे तो आप कैसे सॉल्व करेंगे, क्योंकि आप फिर यहाँ से क्या कर लेंगे, कॉपी कर लेंगे, वो आपके ठीक नहीं है। तो चलिए जी, हॉट क्वेश्चन आप लोगों के लिए स्क्रीन पर लगा दिया गया है। High order thinking based question है आप लोगों के लिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या कहता सुनिए, कह रहा है I am 5 digit number. क्या कह रहा है, मैं 5 डिजिट नंबर हूं। सबसे पहली बात, my ones digit is 3, ones digit पे क्या कह रहा है, 3 है, वंस पर कितना है, 3 है। माई 100 डिजिट 2, 100 डिजिट पर कितना है, 2 टाइम माई वंस डिजिट, यानी कि 100 डिजिट पे जो मेरा फर्स्ट डिजिट नंबर है उसका कितने टाइम कर दीजिए, 2 टाइम कर दीजिए। तो 3 2 जा कितना हो जाएगा, 6। देखिए ये वंस है, ये 100 है, यहाँ टेंस आएगा, यहाँ पर 1000 होता है, यहाँ पे 10,000 होता है। अब बात समझ में आ गई होगी। देखिए वंस टेंस 100 है ना, वंस टेंस 100 1000 10,000। तो देखो क्या कहा, वन डिजिट 3 है, पर जो कह रहा 100 पर जो डिजिट है ना वो वंस की 3 टाइम है, 2 टाइम कर दो, तो इसका 2 टाइम कितना हो गया, 6 हो गया। बात को समझते रहिएगा। My tens digit is the sum of ones digit and 100 digit, यानी मेरा जो टेंस है वो वंस और 100 का सम है, तो 6 और 3 कितना हो जाएगा, यहां पर कितना आ जाएगा आपका, 9 आ जाएगा। आगे लिखा है my thousand and ten thousand digit 1 less than the 100 digit, जो 100 डिजिट है ना उससे लेस है कौन, 1000 और 10,000। बात समझ में आ गई होगी। ये 10,000 लिखा है, क्या लिखा है, 10,000, ये 1000 लिखा हुआ है। आ जाओ जी, सबसे पहली बात ए पार्ट पे आ जाइए। कह रहा है व्हाट नंबर I am, मैं कौन नंबर, मैं नंबर कौन सा हूं, तो नंबर क्या बना हमारा 55693। देखिए बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, जितने अच्छे से आप क्वेश्चन को रीड पर कर पाएंगे उतना आसानी से आप क्वेश्चन को कर पाएंगे। कह रहा है what my successor, write my successor, तो आपको इसको सक्सीजर बताना है, तो सक्सीजर हम बता देंगे बच्चों। देखिए क्या बनेगा, successor ऑफ 55693, इसका सक्सीजर देखिए तो क्या हो जाएगा, 55693 में 1 को ऐड कर देंगे तो 55694 आपका आंसर आ गया। देखिए कितना सिंपल सा क्वेश्चन है। देखिए सी पार्ट पर आ जाइए, और क्या लास्ट पार्ट है, एक्सरसाइज भी आप लोगों की इसके साथ ही क्या हो जाएगी, कंप्लीट हो जाएगी। क्या कह रहा है, कह रहा है am I ग्रेटर देन और लेस देन द नंबर 55,936। तो अब बताओ जी ग्रेटर होगा या लेस होगा? तो सिंपल सी बात है 55,936 से क्या होगा, लेस होगा। तो ठीक है, यहीं पर आप लोगों की एक्सरसाइज हो जाती है कंप्लीट। नेक्स्ट वीडियो में हम बच्चों करेंगे आपकी कौन सी एक्सरसाइज करेंगे, बी एक्सरसाइज करेंगे। वन बी में जो टोटल क्वेश्चन है वो क्वेश्चन है 11। तो चलिए यहाँ तक के लिए इतना ही। वीडियो अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आप लोगों का जैसा रेस्पॉन्स आएगा उसके अकॉर्डिंग हम लोग इस बुक पर बात करेंगे। अभी शुरुआत में कुछ वीडियोस अपलोड कर रहे हैं Chapter-1, आप लोगों का रेस्पॉन्स देखना, अगर रेस्पॉन्स अच्छा आता है तो वीडियो आपकी अपलोड होगी, वरना हम किसी और बुक पर बात करेंगे कि आपके मैसेज कमेंट्स बहुत आए, इसलिए हम लोगों ने इस वीडियो पर बात करना बच्चों शुरू किया है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक्सरसाइज वन बी में। और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन प्रेस करें और न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। अपने स्टेटस पर लगाएं, अपने दोस्तों को शेयर करें और मिलते हैं। Good bye, take care, have nice day, bye bye to all, have a great day, good night.